Hello friends, welcome to my channel cook with Jyotsna Sagar all in one. आज मैं लेकर आई हूँ ठंडा ठंडा mango shake की रेसिपी। वैसे भी गर्मियों का मौसम है और गर्मियों के मौसम में तो ठंडा पीने का शौक़ सभी को होता है, इसलिए मैं इसी ध्यान में रखते हुए आज mango shake की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही आसानी से बनने वाला ये mango shake है और मेरे बच्चों को तो इस तरह का mango shake पीने का बहुत ही ज़्यादा शौक़ है। उम्मीद करूँगी कि आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आएगी। आप सभी का मेरे channel cook with jyotsna sagar में स्वागत है और सब्सक्राइब का ये लाल बटन ज़रूर दबाइए, पूरी तरीके से फ्री है। Mango shake बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक 400 ग्राम का मैंगो और इसके अलावा मैंने यहाँ पे लिया है आधा किलो ठंडा ठंडा दूध। मैंने यहाँ पे दूध को उबाल के इसे फ्रिज में ठंडा करने को रख दिया था। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अब सबसे पहले हमें इस मैंगो को स्किन को पील आउट करना है। मैंने यहाँ पे एक 400 ग्राम का बड़े साइज़ का मैंगो लिया है। अगर आप चाहे तो दो छोटे छोटे साइज़ के भी मैंगो ले सकते हैं, पर याद रखिए मैंगो मीठा ही होना चाहिए। ये देखिए, इसकी स्किन को पील आउट करने के बाद अब मैंने इसके जितना भी इसका पल्प है, इसका गुदा है, उसे मैं निकाल दिया है। मैंने इस तरह से मोटा मोटा करके काट दिया है क्योंकि हमें इसे मिक्सी में ही पीसना है, तो इसका गुदा हम मोटा करके भी निकाल सकते हैं। चलिए, सारा गुदा इसका निकल चुका है। अब बढ़ते हैं हम आगे। अब स्टेज पे मैंने लिया है यहाँ मिक्सी का एक जार। चलिए अब यहाँ इसमें मैंने जो मैंगो के पल्प को इसमें ऐड कर दिया है, जो मैंने अभी निकाला था। अगर आपका आम मीठा नहीं है तो आप इसमें चीनी की क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं, इससे हमारा mango shake और भी ज़्यादा मीठा हो जाएगा। अब स्टेज पे मैंने यहाँ पे पाँच बड़े चम्मच चीनी ली है। यहाँ मैंने नॉर्मल चीनी का ही यूज़ किया है, पाउडर शुगर नहीं, क्योंकि वैसे भी इस चीनी को मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड हो ही जाना है। तो मैंने यहाँ पे पाँच बड़े चम्मच चीनी का यूज़ किया है। अब यहाँ लिया है मैंने आधा ग्लास पानी। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पानी डाला है ताकि इसका एक फाइन सा पेस्ट तैयार हो जाए। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। ये देखिए, मैंगो पल्प अच्छे से तैयार हो चुका है, कितना फाइन पेस्ट भी इसका बन चुका है। अब ये पूरी तरीके से रेडी है। अब यहाँ मैंने लिया है इस तरह से ये बर्तन, आप किसी भी तरह का बर्तन ले सकते हैं। मैंने इस बर्तन में इस मैंगो के पल्प को ऐड कर दिया है। एक बार यहाँ पे हम इस तरह के इक्विपमेंट का यूज़ करेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे। अब मैंने यहाँ पे आधा किलो इस ठंडे दूध को डाल दिया है। थोड़ा थोड़ा करके मैंने इसमें डाला है ताकि जो मैक्स जो मैंगो पल्प है हमारा वो अच्छे से इस दूध के अंदर मिक्स हो जाए। मैंने यहाँ पहले दूध को अच्छे से उबाल लिया था और उबालने के बाद फिर मैंने इसे ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दिया है। तो इस तरह से करके हमारा ये दूध पूरी तरह से चिल्ड हो चुका है। ये देखिए, मैंने इसे यहाँ पे तीन बैचेस में दूध को डाला है। इस तरीके से हम यहाँ पे इस विस्कल की हेल्प से इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि दूध और मैंगो पल्प अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इस स्टेज पे आके मैंने यहाँ पे डाल दी है आठ से दस आइस क्यूब। आप चाहे तो यहाँ पे ज़्यादा आइस क्यूब का यूज़ भी कर सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे। आइस क्यूब भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो चुकी है। चलिए अब यहाँ लिए मैंने थोड़े से कुछ टूटी फूटी, थोड़े से बादाम और थोड़ी सी किशमिश ली है। इसके अलावा यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डेसिकेटेड नारियल भी लिया है।
इन सभी चीज़ों से mango shake का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। ये देखिए, यहाँ मैंने इस तरीके से ग्लास लिए हैं। जितनी मैंने क्वांटिटी में mango shake बनाया है वहाँ आराम से आपके सात ग्लास mango shake बन जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पे ग्लास लिया है। आप किसी भी तरह के ग्लास का यूज़ कर सकते हैं। चलिए, यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे छः ग्लास हमारा मैंने आपको mango shake बना के दिखाया, लेकिन ये सात ग्लास mango shake बन के तैयार हुआ है। अब थोड़ा सा इसे हम डेकोरेट कर देते हैं। यहाँ लिया है मैंने नारियल, डेसिकेटेड नारियल, और इस तरीके से मैंने इसे चम्मच की हेल्प से इस पर स्प्रेड कर दिया है। इन्हीं सभी चीज़ों से हमारा mango shake का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाना है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कटे हुए बादाम लिए हैं, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। थोड़ी सी ली है मैंने यहाँ पे किशमिश, थोड़ी सी किशमिश भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। अगर आपके पास काजू हैं या पिस्ता है, आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उस उसे भी इसमें डाल सकते हैं। और जो उसका मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है टूटी फ्रूटी। Mango shake में जब तक टूटी फ्रूटी ना हो तब तक तो mango shake का टेस्ट ही नहीं आता। आपने बाहर भी देखा होगा, बाहर भी जो ठेले वाले भी होते हैं वो भी सब चीज़ों का बहुत इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए, बिल्कुल bazar jaisa mango shake बनके तैयार हो गया है और कितनी आसानी से मैंने इसे बना लिया है। अगर आप और चिल पीना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा आइस क्यूब को और भी डाल सकते हैं। उम्मीद करूँगी कि आप सभी को मेरी आज की रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे channel cook with jyotsna sagar को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं इसी तरीके से इजी और सिंपल रेसिपी पोस्ट करती रहूँगी। और लास्ट में सब्सक्राइब का ये लाल बटन दिया हुआ है, ये पूरी तरीके से फ्री है, इसे दबाना बिल्कुल ना भूलें।